हे गाइस, मेरा नाम है अभिषेक राव, आप देख रहे हो GyanRoof, जहाँ पे मैं इंजीनियरिंग कॉलेज से रिलेटेड सारे वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। तो जो मेरा लास्ट वीडियो था IIIT Guwahati का, उस पर जो मैंने डिस्कस किया था कि वहाँ पे क्या कुछ प्लेसमेंट जाता है, क्या कुछ वहाँ पे कट ऑफ जा रहा है अलग अलग ब्रांचेस में, अलग अलग कैटेगरी में, साथ ही बात किया था कि अकेडमिक फी क्या कुछ लगता है और साथ ही साथ हॉस्टल का क्या कुछ फी लगता है, और जो सेवेंटी फाइव परसेंट वाला नया आया है उसमें क्या कुछ एलिजिबिलिटी वहाँ पर जा रहा है। तो उस पर बहुत फॉलोअप आई कि भैया IIIT kota का भी बताओ, क्यों? क्योंकि दोनों ही एक ही साथ स्टार्ट हुआ था दोनों इंस्टीट्यूट, तो वो कहाँ है और ये कहाँ है, ये कंपेरिजन भी आपको देखने को मिल जाएगा अगर आपने वो वीडियो भी देख रखा है तो। अगर नहीं देख रखा है तो इसके बाद जरूर देख लेना, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। तो सबसे पहले आप ये देखो, ये है उसका जो लोगो है, ध्यान रखो क्योंकि इसमें जाने वाले तो लोगों का अंदाज़ा होना चाहिए IIIT kota का। और ये नए कैंपस का बिल्डिंग है, जी हाँ, ये नए कैंपस का बिल्डिंग है। और ये अपना GyanRoof का लोगो, बताना कि आप लोगों को लोगो कैसा लगा GyanRoof का। और हाँ, ये है आपका academic block IIIT Kota का, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव काम यहीं पे होता है। नए वाले बिल्डिंग की मैं बात कर रहा हूँ, इसका जो नया कैंपस है मैं उसके इमेजेस आपको दिखा रहा हूँ। एक ये हो गया, एक ये हो गया, और इसका जो फुल रिव्यू वीडियो है ना उस पर मैंने पूरा कैंपस टूर भी दिया हुआ है, खुद से जाके रिकॉर्ड करके, तो ज़रूर देखना। बात करते हैं IIIT kota का ओवरव्यू से, तो 2013 में स्टार्ट हुआ था। IIIT Guwahati भी 2013 में ही स्टार्ट हुआ था, लेकिन उसकी एनआरएफ रैंकिंग है, जी हाँ, पिछले साल भी था, उससे पहले भी था, तो वो अभी है कि उसका एनआरएफ रैंकिंग थोड़ा सा गिर गया, लेकिन इसकी एनआरएफ रैंकिंग है ही नहीं। इसका मेन कारण है कैंपस, क्योंकि एनआरएफ रैंकिंग का जो मेन क्राइटेरिया है उसी में ये फिट नहीं हो पा रहा था। हो सकता है कि अगले बार से इसका जो है एनआरएफ रैंकिंग ज़रूर आए। कैंपस साइज़ की बात करूँ तो 100 एकड़ का इसका कैंपस है, थोड़ा सा उससे ज़्यादा है, पॉइंट थ्री सेवन एकड़, लेकिन मोटे तौर पे देखो तो यहाँ पे आपको 100 एकड़ का कैंपस देखने को मिलता है। नया कैंपस है, बिल्ड ही अभी हो रहा है, तो काफ़ी कुछ हैपनिंग वहाँ पे होता हुआ आपको दिखेगा। बात करें कैंपस लोकेशन का, तो ये जरूर ध्यान रखना कि रणपुर नियर कोटा राजस्थान में है। जी हाँ, रणपुर में इसका कैंपस है, तो ये अर्बन कैंपस नहीं है, ये आप ध्यान रखना। अदर नेम की बात करूँ तो IIIT के इसका शॉर्ट फॉर्म है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे क्या कुछ प्लेसमेंट आता है, most important factor to decide any college. उससे पहले आया यार बॉयज़ हॉस्टल, देखो क्या ज़बरदस्त आपको जो है यहाँ पे बिल्डिंग और लोकेशन देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं लास्ट ईयर यहाँ पे क्या कुछ प्लेसमेंट गया था, तो मीडियम पैकेज यहाँ पे साढ़े बारह लाख पर एनम का गया हुआ था। हाईएस्ट सीटीसी जो है यहाँ पे 53.6 लाख पर एनम का गया था। ध्यान रहे ये सबके सब जो है ना मैं आपको 2023 का बता रहा हूँ। अब बात करें एवरेज पैकेज क्या कुछ गया था 2023 में, तो एवरेज पैकेज 2023 में आपको चौदह लाख साठ हज़ार पर एनम का देखने को मिला था। तो प्लेसमेंट के हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त है, जितना नया कॉलेज है लेकिन प्लेसमेंट अच्छा डिलीवर कर पा रहा है। 2024 के प्लेसमेंट की बात करूँ तो अभी ऑन गोइंग है, अभी ये चल ही रहा है, तो जैसे इसका प्लेसमेंट कंप्लीट हो जाएगा और इन्फॉर्मेशन आएगा उसके वीडियो भी मैं आपको डाल दूंगा, आपको मिल जाएगा, बस सब्सक्राइब जरूर कर लो आप। अब बात करते हैं IIIT kota की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है आपके क्लास ट्वेल्थ की मैं बता रहा हूँ।
तो सबसे पहले बात करते हैं कि सब्जेक्ट्स का। तो सब्जेक्ट जो आपका फिजिक्स और मैथमेटिक्स कंपलसरी सब्जेक्ट्स होना चाहिए। उसके अलावा जो एक तीसरा सब्जेक्ट है वो या तो आपका केमिस्ट्री हो सकता है, बायोटेक्नोलॉजी हो सकता है, बायोलॉजी हो सकता है, या कोई भी आपने टेक्निकल वोकेशनल कोर्स अगर आपने किया है तो आप एलिजिबल हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो है आपको क्लास ट्वेल्थ की मार्क्स की क्या कुछ रिक्वायरमेंट है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, आपके क्लास ट्वेल्थ में 75% मार्क्स होने ही होने चाहिए, तभी जाकर के कुछ बनेगा। वहीं पे अगर आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट यानी कि एससी कैटेगरी के हैं, एसटी कैटेगरी के हैं या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के आप कैंडिडेट हैं तो 65% मार्क्स अगर आपके क्लास ट्वेल्थ में है तो आप एलिजिबल हैं। और इसके अलावा अगर आपने जिस भी बोर्ड में एग्जाम दिया उस बोर्ड के टॉप 20 परसेंटाइल स्टूडेंट्स में अगर आपका नाम आ गया तो फिर कुछ नहीं रखा है कि 75% है या नहीं, 65% है नहीं, आप एलिजिबल माने जाओगे। अब बात कर लेते हैं एडमिशन का। तो एडमिशन जो है IIIT kota में आपको जी मेन के रैंक के बेसिस पे दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं काउंसलिंग का। तो काउंसलिंग इसका एक होता है जोसा का काउंसलिंग और दूसरा जो है CSAB का स्पेशल राउंड का काउंसलिंग होता है। लेकिन मेन जो काउंसलिंग है उसका ये जोसा वाला जो काउंसलिंग आपको ये ये आपको मेन काउंसलिंग यहाँ पे है। इसी के थ्रू मेजोरिटी ऑफ सीट्स जो है यहाँ पे फिल करे जाते हैं। और उसके बाद वैकेंट सीट जो है CSAB के स्पेशल राउंड, वो दो राउंड होते हैं CSAB के, वो वीडियो मैंने डाला हुआ है CSAB के बारे में, तो ज़रूर देख लेना, आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगा कि दोनों ही जो काउंसलिंग है उसमें क्या कुछ डिफरेंसेस हैं और कब कब दोनों होता है। तो अब बात करते हैं कि IIIT kota में जो है जोसा काउंसलिंग के थ्रू क्या कुछ कट ऑफ रैंक जा रहा है। तो ये सब के सब जो है आपको लास्ट राउंड के कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जोसा के छठे राउंड का कट ऑफ देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग की CSE में क्या कुछ कट ऑफ जा रहा है। तो मेल और फीमेल दोनों की मैं बात करने वाला हूँ, क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा पिछले वीडियोस पे आ रहे थे कि भैया फीमेल का भी डालो, तो मैंने दोनों को ही इस बार कवर किया है। तो ऑल इंडिया रैंक में बात करने वाला हूँ, तो जनरल कैटेगरी मेल की बात करूँ तो बाईस हज़ार दो सौ छियानवे रैंक तक कट ऑफ जाता है। EWS की बात करूँ तो चार हज़ार दो सौ एक रैंक तक जा रहा है। OBC NLC की बात करूँ तो नौ हज़ार दो सौ छियासठ रैंक तक जा रहा है। SC की बात करूँ तो पाँच हज़ार तीन सौ बिरासी रैंक तक जा रहा है। ST की बात करूँ तो तीन हज़ार तीन सौ छियासी रैंक तक कट ऑफ जा रहा है। और ऐसे ही फीमेल में भी कट ऑफ जा रहा है। और एक बात और, ये जो है PDF आपको मिल सकता है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाओ, gyanroof, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वो ज्वाइन कर लो और वहाँ पे आपको PDF मिल जाएगा। लेकिन एक शर्त यह है कि इस वीडियो पे हज़ार लाइक आने चाहिए, हज़ार लाइक आएगा तभी जाकर के मैं वो वीडियो का पूरा का पूरा PDF जो है आपको वहाँ पे डालूंगा। उससे पहले मैं नहीं डालने वाला हूँ, मैं क्लियरली बता दूँ, बहुत मेहनत लगते हैं और आप लोग लाइक करते नहीं तो जल्दी से लाइक कर लो। अब बात कर लेते हैं जो इसका अगला स्पेशलाइजेशन है electronics and communication engineering, ECE के कट ऑफ की बात करूँ तो अगेन मेल और फीमेल दोनों मैंने अलग अलग बताए हुए हैं। तो मेल में जो है यहाँ पे जनरल कैटेगरी में इकतीस हज़ार छः सौ आठ रैंक तक जाता है, EWS में जो है पाँच हज़ार पाँच सौ छियालीस रैंक तक जा रहा है, OBC में जो है बारह हज़ार नौ सौ बीस रैंक तक जा रहा है, SC में आठ हज़ार दो सौ सैंतीस रैंक तक जा रहा है और ST की बात करूँ तो अड़तीस हज़ार सात सौ इकहत्तर रैंक तक जा रहा है। ये सब के सब ऑल इंडिया कैटेगरी रैंक है। अगर इसके आसपास आपका रैंक है तो ही आप सोचो कि आपको यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है, अदरवाइज आप काउंसलिंग में अपने चांस बर्बाद मत करो, दूसरा कॉलेज ज़रूर से ज़रूर पिक करो। और ऐसा ही फीमेल में आपको देखने को मिल जाएगा।
तो ज़रूर से ज़रूर ये आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेना मेरे टेलीग्राम चैनल से, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। अब बात करते हैं फ़ी की। बहुत ज़्यादा इसकी रिक्वेस्ट आ रहा है कि भैया फ़ी का कोई नहीं बताता, कम से कम आप तो बताओ। तो फ़ी की बात करूं तो एकेडमिक फ़ी और हॉस्टल फ़ी मैं अलग अलग बताने वाला हूं। तो एकेडमिक फ़ी में बात करें ट्यूशन फ़ी, तो यहाँ पे नब्बे हज़ार रुपये का आपको ट्यूशन फ़ी जाता है। वन टाइम पेमेंट की बात करूँ at the time of admission तो ये आपको तेईस हज़ार छः सौ पच्चीस तक लगने वाला है। कॉमन इंस्टीट्यूट फ़ी की बात करूँ तो ये बीस हज़ार रुपये आपको देना पड़ेगा। हाउस कीपिंग की बात करूँ तो ये आपको एक हज़ार रुपये का लगने वाला है। और ग्रुप इंश्योरेंस की बात करूँ तो ये आपको आठ सौ रुपये लगने वाला है, लेकिन ये एनुअली लगता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ फोर टाइम से ही आपको लगने वाला है। तो अगर इसका फ़ी नहीं बदले तो ये आपको पूरे कोर्स के दौरान बत्तीस सौ रुपये तक का आ जाएगा, यानी कि टोटल जो है आपका एक लाख पैंतीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये जो है ना, ये आपका पूरा का पूरा एकेडमिक फ़ी आपको आ जाएगा। जी हाँ, अब बात कर लेते हैं कि क्या कुछ हॉस्टल में फीस आ रहा है IIIT kota में। तो बात करें कि मेस एडवांस पर सेमेस्टर कितना जा रहा है, तो बीस हज़ार रुपये का जा रहा है। हॉस्टल कॉजन मनी की बात करूँ जो कि वन टाइम होता है और रिफंडेबल हो जाता है, तो वो आपको साढ़े सात हज़ार रुपये का लगने वाला है। और अगर बात करें हॉस्टल और मेस फ़ी का, तो यहाँ पे भी आपको साढ़े सात हज़ार रुपये लगने वाला है। हॉस्टल रेंट की बात करूँ तो बारह हज़ार रुपये का आएगा। और इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर चार्जेस जो है ये छः हज़ार रुपये का आएगा। पिछले वाले वीडियो मैंने मिला के बोल दिया था तो बहुत कन्फ्यूजन था, तो इसलिए आप ही लोगों के सजेशन पे ये पूरा मैंने इस बार अलग-अलग करके बताया है। तो अब जो टोटल आपका हॉस्टल का हो जाता है ना एक सेमेस्टर का, वो तिरपन हज़ार रुपये का हो जाता है। तो अभी आपको एक चीज़ देखना है कि आपका एक तो हो गया ये एकेडमिक फ़ी और दूसरा ये हो गया आपका हॉस्टल फ़ी, ये दोनों मिला के जो है आपका बनता है एक लाख अट्ठासी हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये। इतना पैसा आपको जो है यहाँ पे एडमिशन लेते टाइम देना पड़ेगा। जी हाँ, अब बात करें तो फ़ी वेवर का बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, फ़ी वेवर की फैसिलिटी है या नहीं। तो बात करें तो अगर आप जो है एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको जो है ट्वेंटी परसेंट ट्यूशन फ़ी जो है वेव ऑफ हो जाता है, यानी कि नब्बे हज़ार का बीस परसेंट जो है आपको माफ़ कर दिया जाता है। वहीं पे अगर आप जनरल, ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, आपको बाबा जी का ठुल्लू मिलता है, यानी कि जीरो परसेंट फ़ी कंसेशन आपको मिल रहा है। तो अगर आप जनरल या ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, आपको पूरा फ़ी पे करना पड़ेगा। एक बात और मैं आपको बता दूं कि ये जो एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में फ़ी कंसेशन है, ये सिर्फ और सिर्फ ट्यूशन फ़ी में है, बाकी सारा फ़ी आपको देना पड़ेगा। जो ट्यूशन फ़ी मैंने आपको बताया, आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से। ये जो ट्यूशन फ़ी है ना नब्बे हज़ार रुपये का, इसी में आपको जो है ट्वेंटी परसेंट का जो है डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ ये सब फ़ी जो है आपको पे करना है, इससे आप बच नहीं सकते हैं। तो ये तो था आज का वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो डेफिनेटली जो है आप कमेंट करना कि आपको वीडियो कैसा लगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। और एक टिप आपको और दे दूं कि यहाँ पे जब आप एडमिशन लेते हो तो आपके पास पूरे ऑप्शन होते हैं कि आप जो स्टेट गवर्नमेंट है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके जितने भी स्कॉलरशिप जो हैं उसमें आपको अप्लाई करने का फुल मौका मिलता है। तो अगर वो ग्रैब कर लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल जाएगा। ये भी मैंने कवर कर दिया है। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो में किसी और टॉपिक पे देखना चाहते हो तो उस कॉलेज का नाम जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करना।